असलाम लेकुम आई होप आप सारी लोग है रेट से होंगे आज इस लेक्चर के अंदर हम प्रैक्टिकल ही देखेंगे किस तरह से आप ड्रॉप शिपिंग कर सकते हैं शॉबिफाई के ऊपर तो चलें लैप्टॉप स्क्रीन के ऊपर चलते हैं बिफोर डूइंग डैट मैं आपको बताता चलूँ के यहां पे हम यूज करेंगे डीजर एप तो काफी सारी एप शॉपिफाई की ड्रॉप शिपिंग के लिए अवेलेबल हैं जिसके अंदर शॉप मास्टर है और ओबर लो मोस्ट आफ मोस्ट ट्रेंडिंग है और इसके लावा जो डीजर है वो अभी वो एप स्टोर के अंदर नजर नहीं आती आई डोंट नो क्या इशूज हैं लेकिन वह अभी नजर नहीं आती इस वज़े से हम डीजर यूज करेंगे और मैं आपको दिखाऊंगा किस तरह से अली एक्स्प्रेस से आप ड्रॉप शिपिंग कर सकोगे अपने शॉप यहां पर क्या हो गया हम ने हम आगे वापिस एपस के अंदर यहां पर रिकमेंटर डेप्स शॉपिफाय अप्स्टोर्स और यहां पर इसलग करेंगे हम डीजर है कि यह हमारे पास अभ है इसको मैंने स्मप्ल क्लिक किया अड्म किया और इसको सिंपली में इंस्टॉल कर दूँगा इसको करने से पहले आपके पास अलीएक्स डॉटकॉम का एक अकाउंट भी होना चाहिए तो मैं सिंपल इसको इंस्टॉल कर दूंगा इंस्टॉल अब और यहां पर देखें अकाउंट फॉर यू रिजिस्टर यॉरसेफ में रिजिस्टर करता हूं क्योंकि अलेक्स्प्रेस पर मेंने भी एक अकाउंट बनाया नहीं है तो यहां उससे पहले हमें डीजर एप पर अकाउंट बनाना पड़ेगा तो सिंपल में यहां पर अपना इमेल दे दूंगा जो मेरे बास यहां पर मौझूद है लेट से आपके यहां पर मैं यह एमेल दे दूंगा तो सिंपल रिजिस्टर माय अकाउंट कर दूंगा अब डीजर के उपर मैंने सक्सेस्फुली अकाउंट बना लिया है तो यह थोड़ा लोड करेगा लोड करने के बाद यहां पर यह कह रहा है कि डिफरेंट पैकिजिस आप ले यूज करूंगा तो मैं सिंपल इसको स्लेक्ट कर लूँगा फ्री प्लैन को और यहां पर यह देखिए कह रहा है कि अले एक्सप्रेस को लिंक करें तो मेरे पास सिंपल यहां पर मैं क्लिक करूंगा क्लिक करने के बाद यहां में यहां पर ले आएगा मेरे पास aliexpress का account अभी created नहीं है तो मैं directly sign in कर लूँगा अपने जो है Gmail account के साथ तो आप अपने proper aliexpress का account बना सकते हैं यह इसी तरह से यूज़ कर सकते हैं तो यहां पर देखें यह authorize कर लूँगा मैं इसको यहां पर अगेन authorize कर लूँगा तो अब अगर मैं यहां पर देखूं तो मैं यहां पर select करता हूं aliexpress और यहां पर देखें मेरा account जो है वो successfully create हो चुका है और मैं इसको next next कर दूँगा अब यहां पर देखें मेरा aliexpress का account create हो चुका है यहां पर देखें यह create हो चुका है अब basically aliexpress पर निस बतन जो prices होती है product की वह बहुत ज्यादा कम होती है ठीक है let's say मैं यहां पर अब इसको अगर मैं सर्च करूं यहां पर देखें अगर मैं इसको यू पीके आर के अंदर ही चलो रहने देते हैं हम इसको तो यहां पर देखें एयर बड्स जो है वो यहां पर यह वाले एक असार रुपय के मिल रहे है राइट अब इसको अगर मैं सर्च करूं किसी और स्टोर के उपर कि यहां पर दराज लोगल मार्केट की उपर ही देख लेता हूं कि अब दराज पर यहीं सेम एयर बड्स कितने के उपी क wen ऋपैले कि हो एहां की शैदा के उपाप नहीं है तो मैं बापिस चल आ जाता हूं और यहां जाता हूं यह मी का ओफिशन स्टोर है I think हमें कोई और प्रोड़क्ट देखना चाहिए let's say मैं यहाँ पे कोई और प्रोड़क्ट देख लेता हूँ let's pose mouse तो यहाँ पे देखे 219 रुपए के यह mouse है can you imagine के यही mouse local market के अंदर यह कहीं किसी और store के ओपर 1500 का भी करा होता है तो आप क्या करेंगे अब मैंने Aliexpress को connect कर लिया है अपने Shopify store के साथ अब मैं अगर इस चीजों को close कर दूँ और यहाँ पे इसको reload करूँ reload करने के बाद simple यह है apps के अंदर आओ और डीजर app के अंदर चाला जाओ तो अब क्या हो रहा है कि मेरे पास supplier है Aliexpress राइट अब मैं simple वहाँ से product import कर लूँग अपने Shopify store के अंदर और अपने Shopify store को promote करना शुरू कर दूँगा जब order आएगा मेरे Shopify store के उपर तो मैं वही order place कर दूँगा Aliexpress पे मेरे Shopify store के उपर 500 रुपय का order आए Shopify Aliexpress के उपर वही चीज 200 रुपय की मिल रही है तो मुझे 300 रुपय का फायदा हो जाएगा तो यहां पर देखें यह connected है अब यहां पर यह बड्स यह कुछ भी स्लेक्ट करना चाहूं तो यहां पर देखें यह 45 डॉलर का 9 डॉलर का 6 डॉलर का 1 डॉलर के यह अविलेबल है तो मैं क्या करूंगा add to import list simply यहां पर मैंने click कर दिया और यह मैं इंपोर्ट लिस्ट के अंदर आ गया ठीक है यहां से मैं जो है find supplier यूज कर रहा है और यहां पर देखें यह इंपोर्ट लिस्ट के अंदर आ गया इसको मैं simple यहां से push to Shopify कर दोगा अब यह exactly as it is product मेरे Shopify store के अंदर पब्लिश हो चुका होगा अगर मैं यहां पर जाओ हूं तो यहां पर देखें यह completely यहां पर शो हो चुका और मेरे Shopify store के अंदर यह शो हो चुक है exactly as it is ठीक है अब मैं इस product को अपने store के साथ promote करना शुरू कर दूंगा order आएगा अब यहां पर क्या करूंगा मैं प्राइस रख दूंगा लेट्स पोज टैन डॉलर मतलब सस्ते में लेके हमें थोड़ा सा महंगा बीचना है product तो इस तरह से हम इसकी प्राइस चेंज कर देंगे जो भी हम प्राइस चाहें वह प्राइस यहां पर आड़ कर सकते हैं ठीकि और जो आटम्स हमें नहीं चाहते हैं कि हमारे स्टोर पर शो हों तो वह मैं इस तरह से डिलेट कर देंगे और इसको मैं सेव कर दूंगा है ते तो इस चाहले से आप शॉपीफाइ मतलब डीजर को यूज करते होगे अलीएक्सप्रे से प्राइस प्रॉडक्स प्रॉडक्स के अंदर और उनको पर मोड़् कर सकते हैं और पहले तो आडर आपकी शॉपीफाइश च्टोर के ऊपर आएगा ना जब दे दिये उस product के और aliexpress पर वो चीज 300 रुपय किये तो आपने 50 रुपय ले लिये वहां से 20 रुपय खुद रख ले 30 रुपय को order उसके नाम से उसके address से place कर दिया aliexpress तो simple is that बिल्कुल simple सा model है लेकिन इसके लिए बहुत ज़्यादा marketing करनी पड़ती है काफी ज़्यादा चीज़ें इसके about आपको learn करनी पड़ेंगी मजीद तो यह मैंने आपको basic idea दे दिया और एक एप के जरी बता दिया कि और आपको मैंने एक idea दे दिया तो I hope आपको समझ आई होगी अगर किसी भी तरह का कोई question है कोई problem है तो आप comment कर सकते मैं आपको जरूर रेस्पांस करूंगा मिलते हैं इंशाला नेक्स लेक्षर के इंद्रे तिल दिन keep learning keep exploring अलाफिस